कि नमस्कार प्रेंट्स रॉगत आप सभी का यूटूब चैनल देशा एगरी कल से अक्रेडमी पर जैसा कि कल बियस्सी एजी फिफ्ट समस्टर वाले बच्चों का जो एक्जाम है वह मिल्क एंड मिल्क प्रोसेसिंग दूद और दूद से बनने वाले उत्पाद इस पर इस ध्यान रखिए हमारे वीडियो दीजिए तो सोगाइच पूरा हमने फोकस जो है फिफ्ट समस्टर वाले बच्चों पर बना के रखा है तो अब आप चिंता मत करिए आपके हर एक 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 जाम हर एक बिसे की तयारी हम कराने के बिल्कुल तत पर हैं और डे बाइड डे आप आपको प्रोवाइड कराई जाएगी कुल मिला के आपको कहीं भाग के नहीं जाना सब कुछ आपको फिर यूटूब पर यहीं पर मिलने वाला है सो गाइच इंपॉर्टन बात बताता हूं आपको की दिसा एग्रीकल्सर एकेडमी का टेलीग्राम चैनल का लिंक हमने डिस् सब्सक्राइब कर लेना और ध्यान रहें कि आज क्लास में जो हम आपके लिए प्रसंद लेके आए अगर परिच्छा में 5 प्रसंद आपकी परिच्छा में ना पूछे जाए बच्छों तो जो आप कहना चाओ कह सकते हो कमेंट से पूरा खाली बड़ा आप कुछ भी लिख सकते हो ठीक है सो गाइज आज की क्लास से आपकी परिच्छा में लगबग 5 सबाल आना बिल्कुल पक्की बात है तो इसी प्रकार की लेटेश्ट और सांदर कंटेंट प्राप्त करने के लिए आज ही सब्सक्राइब करिए गादी सायगरी कलसर अकैडमी को क्योंकि आप सब कि सपोर्ड की हमें जरूरत है आप सब का साथ में आना बहुत जरूरी है अगर आप सब कह रहते है कमेंट में की सब retir हमारी पकी कलस सला ये तभी हम आपको ध्यान में रखके आपके विश्बेक कलास सलाने के लिए काम आज से हमने स्टार्ट कर दिया है अब आपकी हर एक पेपर की तैयारी हम अच्छे से करवाएंगे तो आपको चिंता नहीं करने है ठीके ना तो सभी से यार अगेन रिक्वेश्ट है जतना हो जा कि इस क्लास को सेयर कर देना बस अपने दोस्तों की बीच में तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को पढ़ते हैं कोस्टन नमर फस्ट इसके बाद में जो लेकर आएंगे पनीर छेहना खुआ और आइस क्रीम मट मट बटर मतलब इन से जो प्रोड़क्ट से जो भी कोस्टन्स बनेंगे उन कोस्टन्स को भी नेक्स्ट वीडियो हम कबर कर ले होगे यह कोस्टन जो लिखा रहें रामबाण कोस्टन्स परिच्छा में इनका आना ही आना है यह समझो आप ठीक है है तो ऐस कोस्टन्स नमर फरस्ट किसमें आती है डाई सेकराइड क्यों क्योंकि इसमें सरकरा के दो अडू लेते हैं भाग इसलिए डाई सेकराइड के टेगरी में आते हैं और लैक्टोज बच्चो गुलूकोज किसके दौरा मिलती बनके गुलूकोज प्लस गैलक्टोज से मिलके बनती है लैक्टोज डाई स सेकराइड है जिसको दुग्द सरकरा या फिर मिल्क सुगर की नाम से भी जानते हैं और दूद का प्रभु कार्भो हाइड़ेट की बात करें तब भी आंसर करोगी लेक्टोज सो गाइज दूद में अभूमन 5% की आज़ पास लेक्टोज सरकरा पाई जाती है तो कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट थे आई वोप आपको पसंद आये होंगे कोस्टन नमबर 2 दूद यानि जो मिल्क है इसमें किसत्त्तो की अधिक्टा पाये जाती है काफी अच्छा कोसंस आया आपके सामने क्यों दूद है इसमें किसत्त्त्तो की अधिक्टा होती है सोगाई जिसमें कैलिसियम और फासफोरस की अधिकता पाई जाती है जो मिल्क है यानि दूद है इसमें कैलिसियम और फासफोरस की अधिकता पाई जाती है अगर हमसे बातर की दूद में जो है कमी किसकी पाई जाती है सोगाई दूद में कमी पाई जाती है आइरन मिन्स लोह और विटामिन सी की तो प्यारे बच्चों दूद में कैलिसियम और फासपॉरस की तो अधिकता पाज जाती है लेकिन हमसे कमी की वाद करेगा तो यहां पर आयरन एंड विटामिन सी बिल्कुल सही उत्तर माना जाता है क्यों बच्चों क्योंकि हम यह जानते हैं कि जो अधिक दूद देने वाले पसू होते हैं उसमें एक बिमारी लग जाती क्या मिल्क फीवर और वो बिमारी किस्तत की कमी से लगती है तो कैलिसियम की कमी से लगती है तो ऐसे भी प्रस्णों को हम समझ सकते हैं सो गाइस कोस्चन नमर तीन आपके सामने है यह कापी अच्चा कोस्च यानि मिल्क जो दूद है इसका सफेद रंग बच्चो किसके करण होता है दूद यानि मिल्क जो है इसका सफेद रंग किसे करण होता या हमसे पूझले कि दूद में उपस्तित प्रोटीन कौन सी है तो केसीन वैसे अगर दूद में देखा जाए तो एलविमिन की मात्रा प लगधी बहुत पाइज आति हैं लेकिन पूरे दूद में अगर प्रोटीन सबसे ज़्यादा पाईजाती तो 80% प्रोटीन पाई जातीiano की इस की से प्रोट abandon की उपस्थित के कारन या कैसी प्रोटीन के पाईज जाने कारण जो अपना दूध है यह दूध का रंग बच्चों सफेद होता है यह काफी इंट्रेस्टिंग कोस्चन्स है अगर बात कर ले आप से कि जुदूध का रंग पीला और खास तरफ जो गाएं है मतलब काउ है गाएं अगर इनका दूध का रंग पीला होता तो वह कै अगर आप चाहते हो भया कि इसी प्रकार के आपको आगे भी वीडियो मिले तो पिलीज हमारे साथ में आजाओ हमारा सपोर्ट करो कुछ नहीं करना है चैनल को सब्सक्राइब करना और ज्यादा ज्यादा वीडियो को लाइक करना और शेयर भी करना है ठीक है गाए के होता कितना है तो 1.028 से 1.030 यह काफी अच्छा कोस्टन से कि जो गाय है इसके दूद का आप इच्छी घनत होता है 1.028 से क्या होता है बच्चो 1.030 तरकी भी देखलो आप 2.8 लिखा है ना बच्चो क्या लिखा है दो आट दो आट लिखा है अगर इसको जोड़ो तो 10 हो जाता है अथा तो 1.028 से 1.030 जबकी बच्चो भात की जाए कि जो भैंस है भैंस के दूद का अप इच्छी गनत कितना होता भैंस के दूद का भैंस इसका होता 1.030 से 1.032 यह होता भैंस के दूद का फिच्ची गनत क्या होता है यह कुछ होता है 1.035 से 1.030 से बन होता है ठीक है न यह कापी अच्छा कोस्ट से तो कोस्टर नमबर नेक्स्ट प्यारी बच्चो पास्चोरी करण की खोज किस ने की थी बच्चो पास्चोरी करण की खोज की थी यह की थी लुइस पास्चर ने जो पास्चोरी करण है पास्चोराजेसन ऐसी खोज की थी लुइस पास्चर ने और पास्चोरी करण के लिए करने से होता क्या जो दूद है डूद में उपस्ति जो फीक्टिरिया राते हैं जो रोग पचाए उनको मरते हैं तपमान होता यह इन्सी अल्टी इल्टी मेतब्न यह पर सामिल रहता है एस्ट्ट्न यहाँ पर सामिल रहता और इसमुर्फ प्रूटा क्या कि दूद को एक निश्चित ताप मान पर एक निश्चित समय के लिए गरम किया जाता है और जो भी जीवान दूद में उपास्टी था हा निकारग वो नस्ट हो जाते हैं तो इस किरिया को बोलते हैं पास्चुरी करना इसकी खोश किसने की थी लूइस आध रख लेना इसके तो इसमें जो अपना दूद है त्रेस्ट डिग्री सेंटीग्रेट पर गर्म किया जाता है और थार्टी मिनट के लिए काफी इंट्रेस्टिंग कोस्चन है इसको भी आ नहीं आना है पर इच्छा में 100% में लेकी दूंगा इस परसन की 100% छपेगा ब और पंद्रा सेकेंड यह काफी इंट्रेस्टिंग और लॉजिकल कोस्चन से इसको भी आप याद कर लेना बढ़ते हैं रिक प्रसन नंबर नेक्स्ट की तरफ टॉंड मिल्क में बसा प्रतीसत होता है सो गाइज जुड़ जो टॉंड मिल्क है इसे बसा की बात करेंगे 3.3% और एससन प्रे साधे 8% पाए जाती बात की जाए डबल टॉंड मिल्क की बस्चो किस की बात किये डबल टॉंड की तो डबल ते बन गया डेर परसन्ट उजिसमें है और तो सुझा स्के Beauty कि सोनीज leans 국이야 कि ऐसले Vincent में 25 मिलकि साथे तीन और शाड़े आठ परसर्ञ बसा और सिर्ड़ की मातरा होती है जबकि डबल टोन में देड़ परसंट और नौ परसंट बसा और सिर्ड़ की मात्रा पाई जाती मतलब शाड़े चार परसेंट फैट है और शाड़े आठ परसेंट है यह यह सेनब की महात्रा पाई जाती मतलब मान की करते हैं इस्टेंडर्डाइजड मिल्क में तो यह काफी इंट्रेस्टिंग और लॉजिकल कोस्टन्स आपके बीच में था अच्छा छेना जो है वो किसके दूस से बनता है गाईज गाई की दूस से अच्छा छेना बनता है क्या जी बिल्कुल बनता है सबसे अच्छा अगर छेना की बात करें तो गाई की दूस से जबकि सबसे अच्छा खोबा और पनीर जो है यह बनता किसके दूस से सो गाईज य करनाल हरियाणा में कांफ पिंदिन लنا करնाल हरय कोशन फा अमूल का पूरा नाम आपसे पूछ दिया गया तो आनन्ध मील की योनियन लिंट्ड क्या है और मुल्र पीता है इंदिया बच्छों सूना हुगा अनन देलक योनियंıyoruz लिंट्ड्ड तो गाइज अगर आपको डेरी डेवलाप्मेंट इस से संबंध है को आपरिशन फ्लाट तो आपरिशन फ्लाट का संबंध है डेरी विकास यह कौभी इंट्रेस्टिंग और सांदर कोस्टन्स वाइस पक्का आपको प्रसंद समझ में आयोगा और आपको मज़ा भी आ रही है स्वयत किरांद के पीता के नाम से किसको जानते हैं सोगाइच डाक्टर बर्गिच कुरियन किसको जानते हैं जो डाक्टर बर्गिच कुरियन है डाक्टर बर्गिच कुरियन इनको फादर आप भाइट रिवलेशन के नाम से जानते हैं और इनी की यादगार में परतेक को एर राष्टी दुख दिवस की रूप में मना जाता है जबकि एक जून को मनाते जो बर्ड ये तो मनाते एक जून को कि लेकिन जो राष्टी दुग दिवस जैра मनाते 26 नवंबर को क्यों कि 26 नमर को बरगीश कूरियन जो थे फादर आप भाइट रिवलेशन सुभायत क्रांद की जो पिता थे इनका क्या हुआ था जन्म हुआ था है पी बड़्डे था कि सो गाइज आपको क्लास पसंद आ रही होगी नेक्स्ट दुग्द दोवन की शर्वुत्ता बीद आपसे फूशी गई तो पूर हस्त बीदी यह दुग्द दोवन की सबसे अच्छी बीद होती है पूर हस्त या फिर मुट्थी बीदी या फिर बच्चों इसी को बोलते फुल हैंड मेंटर्ड या फिर फिस्टिंग के नाम से इसको जानते हैं तो सबसे अच्छी बीद होती है मिल्किंग दूद दो होने की ठीक है ना वसा का आप एचिक घनत बच्चों कितना है 1.093 बन आप कीजिएगा 0.93 यह होता वसा का आप एचिक घनत ठीक है दूद में उपस्तित प्रोटीन की बात करी जाए तो कौन थी थी वह या क बसा है यह है इमलसन के रूप में पाई जाती बसा कित रूप में पाई जाती इमलसन के रूप में ठीक है और जबकि क्या है लेक्टो जैनि जो सरकरा है यह पाई जाती सलूसन यानि घोल के रूप में तो यह इंट्रेस्टिंग पॉइंट है इनको आप याद करके जाएं एक्जाम में दूद की pH बैलू क्या है बच्चो तो 6.4 से 6.6 यह दूद की क्या होती pH बैलू मानी जाती है बच्चो दूद क्या है दूद एक complete भूड है मतलब पूड आहर इसको बोल सकते हैं दूद क्या है दूद इस एक complete भूड त्यारे बच्चो दूद में कमी होती है ज केलिसियम या फासफूरत की अधिकता ही ठीक है लेकिन हम में यार क、「 कमी खिस के पाउज जा जा यह जो कमी है यह आयरन की है और की कमी होती यह ठीक है कॉसीन is a कि कि खोया के लिए कितना दूद लगेगा अगर किσι भीपार्मर्स को खुड़ा तयारकरना तो कुल मिलाके एक किलो ग्राम खोया उसको तयार करना दूद कितिना लगेगा क्योंकि हम बच्चों जानते हैं एक लीटर जो दूद है हम जानते हैं एक लीटर दूद से खोया कितिना बनता है अगर दूद भैस का है अगर दूद भैस का है बच्चों तो भाई सो गराम की आसपास खोया बनता है अच्छा एक लीटर से बन गया भाई सो गराम तो हमें चाहिए कितना एक किलो गराम एक किलोग्राम में कुछ कित्त चाहिए एक हजार ग्राम होते हैं बच्चो ये जो है इसका कित्ता गुना है इसका बच्चो ये चार गुना है चार गुना है की नहीं तो इसका भी चार गुना करना पड़ेगा मतलब हुआ कि जाके चाल लीटर दूद की आप सकता पड़ेगी कितने दूद की आप सकता पड़ेगी चाल लीटर की पड़ेगी तो यहाँ पे चाल लीटर दूद की आप सकता पड़ेगी एक किलोग्राम खुआ तयार करने के अगर दूद है भैस का तो ठीक है so guys ये थे top 20 questions I hope आपको बहुत ज़्यादा अच्छे लगे होंगे ठीक है ना है next part अगर इस part को आप बहुत सारा प्यार और support करोगे ज़्यादा ज़्यादा like, share and subscribe करोगे तो बच्चो हम आपके लिए दूसरा वीडियो भी आप साम को provide करा देंगे अब फैसला आपके हाप में हो सके जितना class को यार share कर देना interesting question लाते हैं सांदर content है आपको मजाएगी और exam में सीधे की सीधे सवाल आप से पूछी जाएगे so guys आशा करता हूँ कि आपको यार वीडियो पसंद आए होगी comment सकते हम अपनी दाय जरूर देना तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियों तब तक के लिए नमस्कार thanks for watching